हालो प्रेंट्स वल्कम टो वाल मैंने में सारत अब देखरे आपी का फेपरेट चैनल स्मार्स अरो टेक फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे क्वाटर त्री धमा का धर रेजल्ट और एक दिया एक कंपनी वह भी आईटी का आईटी कंपनी अपना इंडिया का सिकेंड लार्जे की फ्रेंट्स मैंने जल्दी थोड़ा वीडियो नहीं बना पाया था और मुझे मालब था चूट्टी था इसलिए मैं थोड़ा आराम से बनाऊंगा करके सलसाद मेरा बहुत सारा काम है प्रेपर्शनल काम रहता था इसलिए मैंने नहीं कर पा रहा हूं 15 देसे आप लोग क तरीका और उसके बाद मॉंड़े के लिए लेबल्स क्या रहेगा और टार्गेट क्या लेके चलेंगे चाते सब्सक्राइब करते आज का वीडियो और वीडियो स्टार्ट करना से पले आप लोग को मैं बोलना चाहता हूं यह मेरा एजूकेशनल प्रपोर्चेंज रहे इस अगर आप लोग मेरा भीव लेके काम करना चाहते तो एक बार आपका कोई फाइन्सल आडवाजर रहेंगे तो उनका सल्हा मसला ले लिजिए नहीं तो आपका कोई आप ही खुदी कुछ अनालिसिस कर लिजिएगा और आप लोग अगर मेरा भीव अच्छा लगता तो प्ल 27 क्रोड रिविन्यू ग्राइड लाइन्स राइच टेन टू टेन पॉइंट फाइल पॉर्सेंट बहुत बढ़िया सर्थ यह इन्फोसिस ने वाटर सिट रेजल्ट में इतना बड़ा जॉंप देखाया है आगे हम लोग देखते और क्या है ना फ्राइडे ऑन बीट स्टी यह स है, ढू हाँ, जो मार्केट का जो एस्टीमेंट था, मार्केट का क्या एस्टीमेंट था, मार्केट का एस्टीमेंट था, 0-4.50 क्रोड का मुनाफ़ा कमा सकता है, तो इन्फोसिस ने वा बीट किया है वो जो यह jom जो अंदास था इतना परसेंट तो का आएगा बट मार्केट को वह टक्कर देके 4477 सुरी 447 पर 57 क्रोड का जंप देखाया मतलों मार्केट से भी 200 क्रोड का जुप देखा है इंफोसिस ने और साथेना रेभिण्यू में मार्केटने रेभिण्यू का जो अकड़ा लगा था यह था 21,400 कुरोड़ का मर्केटने लगाए था वड़ इंफोसिस ने रेभिण्यू में भी 23.092 का जुप देखे इस वह आचा देखा दिया तो आमों लोग एक बैर देखते। एंफोसिस का मुनाफा करना आप दिखेंगे यह 8 प्रोफिट में देखेंगे तो APP का है जो 21 400 अभी का जो हुआ है और 23 092 प्रोड तो यह रेविल और मुनाभव में भी आच्छा प्रॉफिट देखाया और कौन सा कौन सा सेक्टर से कैसा आया है इदर मेंशन किया गया आप लग जाके पढ़ सकते हो जैसे कि फाइंशन सर्विसे से 31 परसेंट आया रिटेल से इतना आ देखाया है और इदर नॉर्थ अमेरिका से रेविनू जो रोसालानाप में बढ़ा है और तिमाही में कौम हुआ है यह लिखा हुआ है तो नॉर्थ अमेरिका में यह 19 का डिसेम्बर 19 में 61.3 और ओक्टोबर में आया था लेस्ट लेस्ट यूर का 60% 4 बट से क्वाटर टू में जितना आया था उसमें से 1.0.1% का कौम हुआ है यूरोप से जो आया था 18 में आया था 24.2 अभी यह साल यह क्वाटर में आया है 24.4 मतलब इसमें ओके है भारत में से किसा आया 2018 डिसेंबर को आया था 2.66% और यह क्वाटर 19 का आया है 3 का 2.8 मंच इसमें भी फ्लाट मतलब बढ़ा है मतलब फ्लाट बोल सकते हो तो बाकी दुनिया से जो आया था लास्ट यह डिसेंबर में आया था 12% 8 और यह इदर कम हो गया है 11.5% तो इसमें तोड़ा मीला जूला है ओभरल आप बोल बोल सकते हो रेजल्ट आच्छा आया है स तो उसका पर जो इसल प्रोर का जो एलिगेशन लगा था वह एलिगेशन फूरी थरा से नाकामयब हो गया इनफोसिस यह उसमें से बाजी मार के आगे चला गया जैसे कि आप देख सेक्तों मिस्ट सीयों मिस्टर सॉलिल पारिक और एमडी जैसे कि बोले है जह हम लोग जो उनका पर जो आलिगेशन था वह बेंगुनियाद था ऐसा कुछ नहीं है और इनफोसिस में कुछ भी तकलिब नहीं है और आप लोग को मैंने जैसे बोला था जे हम लोग हमीशा के तरह देखते हैं इनफोसिस का जो फ्राइडे का मार्केट में कैसा काम किया था दस जानव अनफोसिस का जो क्लोजिंग हो था बहुत संदर क्लोजिंग जेए था फोग अनडर फोटी का टूवल पॉंट फोटीफाइब पॉइंट का गिरवा पॉजिटिव के साथ अपर्संट देखेंगे तो 1.71 पर्संट का पॉजिटिव था और जो प्रिव्योस क्लोजिंग थ था 727 ओपनिंग 740 जिदर 40 ओपनिंग किया था हम लोग और हाई मारा है 742.90 लोग 730.50 का और सिक्रूट वाइज डेलीवरी देखेंगे आप रेंट्स एक बार आपको मैं थोड़ा बड़ा करके देखा देथा चाहता हूं 93,41,000 का क्वांट्री ट्रेड हुआ है उसमें 26,41,000 क्वांट्री डेलीवरी में गया परसेंटेज देखेंगे तो 28 परसेंटेज का डेलीवरी गया है जैसे कि आप लोग मालू में 25 परसेंटेज बहुत ही सांदार रहता है और इंफोसिस के लिए यह भी अच्छा हुआ है तो हम लोग अभी करेंगे क्या नेस्ट क्या करेंगे मॉंडे के लिए क्या टार्गेट लेंगे जाएगे मॉंडे के लिए जैसे कि आप लोग मैं बोल रहा हूं यूएस मार्केट में आज 10.66 ADR क्लोजिंग किया है 10 जानवरी को तो मिंस पॉजिटिव दिया है श्राटिंग में तो 5.0% का ओप हो गया थ तो आस्त अस्त मार्केट जैसे ब्लोज होते होते आया तो थोड़ा डाउन होग के क्लोजिंग वा 1% गेन के साथ तो इधर भी यह मार्केट अपना इंडियन मार्केट साहएद जबिता है तो हम लोग को levels लेके चलना है, levels क्या रहेगा, अगर Infosys Monday का market में opening होता है, gap up, तो किदर तक जा सकता है, 750 को, अगर volume का साथ cross किया, तो मैं देखूंगा, 775 तक जा सकता है, और ये Monday के लिए, next week के लिए भी आप बोल सकते हो, इसमें 750 को काटना है, वो भी volume के साथ काटना है, ये सा नहीं काटना है, तो ये एक positive sign रहेगा, और उसको, और market का जो analysis जो बोल रहे है, Infosys का जो target रहेगा, ये month का 810 तक जा सकता है, ये मेरा केना नहीं, market का केना है, आप उसका पर एक बार आपका भी विचार रखना है, मैं जो view देता हूँ, only view है, इसमें आप लोग का analysis भी करना है, और उसको साथे साथ आपको आगे चलना है, और अगर मानलीजे, Infosys downtrade opening हो गया, तो हम लोग करेंगे क्या, हम लोग आप देखेंगे, 730 जो है, एक strong support है, उसके नीचे भी और एक strong support है, 720, एक strong support है, उसके नीचे और एक strong support है, 702, यह भी एक strong support है, और एक strong support है, तो भी आपको बताना चाता हूँ, वो है, 701, 1, 2 आप बोल सकते हो, अगर यह 700 level तोड़ेगा, तो फिर 680 तक जा सकता है, Infosys, यह तो बातों की बात है, यह एक मेरी ख्याल से तो नहीं आना वाला है, कलका session में, कलका session में मे 750 को अगर chase करता है, हाई volume का साथ chase करता है, तो 810 का मेरा आपको नजर आ रहा है, यह मत 10 तक मिल सकता है, Infosys में आप लोग नजर रखकी बनाक रखिये, और जो हिसाब से trade आएगा, आपनों को हिसाब से trading करेंगा, अगर आपको पुछ चकली भी होगा, तो मेरा WhatsApp नमबर नि लगता है, तो प्लीज लाइक, कमेट, से यार करना मुद भूलें, तब तो के लिए जय हिन, जय भारत.